Welcome to studyrapid। Studyrapid के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट GK के बारे में बात करेंगे, यानी शुरुआत कर रहे हैं एक नए वीडियो के साथ में और एक प्लेलिस्ट भी है जिसमें हम सब बात करेंगे जो दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आई है उससे रिलेटेड आपको करंट अफेयर्स और जनरल क्वेश्चंस यानी GK क्वेश्चंस आएंगे, पर डे वीडियो आपको मिलेगा। तो आप इस वीडियो को शेयर भी कीजिए और आप यदि आप चैनल में नए हैं और उत्तर प्रदेश के साथ साथ दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर देखिए। चलिए हम शुरुआत करते हैं, पहले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। केवल हम GK के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में और आने वाले वीडियो में भी GK का सीक्वेंस चलेगा। पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू, पार्ट थ्री, इस तरह से कंटिन्यूस चलता रहेगा। पर डे आपको वीडियो मिलेगा, तो वीडियो को शेयर भी करते रहिएगा साथ साथ। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखा होगा, इस वर्ष राजीव गांधी जो खेल रत्न अवार्ड दिया गया है किन लोगों को दिया गया है, यानी दो लोगों को दिया गया है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि GK का जो पार्ट होता है ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है और मोस्टली ज़्यादातर क्वेश्चन इस तरह से आते हैं जो अभी करंट में हैपनिंग हुई है, जो भी घटनाएं हुई हैं उसके बारे में ज़रूर पूछा जाता है। जैसे स्पोर्ट्स रिलेटेड क्या है, कोई अवार्ड किसको क्या दिया गया है, फिल्म इंडस्ट्री में क्या क्या हुआ है। तो इस तरह से जितने अवार्ड्स होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। At least one question definitely आता है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो बजरंग पुनिया और दीपा मलिक जी को दिया गया है राजीव गांधी अवार्ड 2019 में, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि सोनिया लाथर किस खेल से संबंधित है। देखिए इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब कोई व्यक्ति का नाम दे दिया जाता है उसके बाद से पूछ लिया जाता है कि यह व्यक्ति किस खेल से संबंधित है, या कभी-कभी ऐसा भी पूछ लिया जाता है कि मुक्केबाजी के फेमस और सोनिया लाथर जी को कौन सा अवार्ड मिला अभी रिसेंटली में। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए कि सोनिया लाथर जो रिलेट करती हैं जिस खेल से वो खेल है मुक्केबाजी, यानी कि जिस फील्ड से रिलेट करते हैं वो है मुक्केबाजी। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, ऑस्कर अवार्ड में कौन सी फिल्म ने खिताब जीता है। देखिए ऑस्कर अवार्ड के लिए पूरी दुनिया की फिल्में जो होती हैं वो होल्ड लगी रहती है कि कौन जीतेगा इस बार ऑस्कर अवार्ड। ऑस्कर अवार्ड किसी भी मूवी को जीतने के लिए एक बहुत ही बड़ी एक अप्रोच के साथ साथ क्वालिटीफुल मूवी होनी चाहिए जो कि देश समाज के साथ और लोगों को भी इंफॉर्मेशन दे सके। तो इसलिए इस, इस ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत जो मूवी सेलेक्ट की गई इस बार 2019 में वो ग्रीन बुक बुक है। ग्रीन बुक फिल्म है जो कि सिलेक्ट की गई है ऑस्कर अवार्ड के लिए। कहने का मतलब है ऑस्कर अवार्ड इन्होंने जीता है ग्रीन बुक ने। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। ऑस्कर अवार्ड के लिए देखो कई सारी मूवी इंडियन मूवी भी फाइट करती है, जैसे लगान भी एक समय था बहुत ही बूम पर थी कि लगान को ऑस्कर अवार्ड मिलेगा, बट अल्टीमेटली नहीं मिला।
तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते क्या है कि कुनैन की जो दवा बनाई जाती है उसमें कौन सा प्रोडक्ट यूज किया जाने, कहने का मतलब है किस ट्री से, किस पेड़ से कुनैन की दवा बनाई जाती है। जो कुनैन की दवा बनाई जाती है वो बनाई जाती है सिकोना। सिकोना जो सिनकोना जो ट्री का नाम है सिनकोना, सिनकोना एक ट्री से ही बनाई जाती है कुनैन की दवा। उसकी जो छाल होती है उसी से बनाई जाती है कुनैन की दवा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि ग्राम सभा का सदस्य बनने के लिए एक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, जो कि पॉलिटिकल साइंस रिलेटेड क्वेश्चन है। ग्राम सभा देखिए, जो आप जानते हैं, आप गांव से हैं या नहीं भी हैं तो हर किसी को पता होना चाहिए कि एक ग्राम सभा का जो सदस्य बनना है उस व्यक्ति की आयु मिनिमम जो होनी चाहिए वो 21 होनी चाहिए, यानी कि 21 साल होनी चाहिए, तब वो परफेक्ट है to become the Gram Sabha member. सौरमंडल में के जो सभी ग्रह होते हैं सूर्य के चारों ओर किस तरह से घूमते हैं? हम सबको पता है कि सूर्य के चारों तरफ ग्रह जो होते हैं वो क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। लेकिन वो कैसा चक्कर लगाते हैं, यानी कि बिल्कुल सूर्य के समीप होकर जाके चक्कर लगाते हैं या दीर्घवृत्ताकार पथ पर रनअप करते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो उनका मोशन या रनिंग का जो एरिया होता है वो क्या होता है, बहुत ही वाइड होता है। कहने का मतलब दीर्घवृत्ताकार पथ पर ही चलते हैं सौरमंडल के सभी ग्रह अराउंड किसके चलते हैं, सूर्य के चारों तरफ। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको याद करते हैं तो ये ऐसा नहीं है कि आपके दिल्ली पुलिस के एग्जाम के लिए ही हेल्पफुल होगा। कमिंग जितने भी एग्जाम हैं, रेलवे ग्रुप डी से लेकर के आप S S C C G L की तैयारी कर रहे हैं या S S C P O की तैयारी कर रहे हैं या आप S S C M T S की तैयारी कर रहे हैं या बैंक से रिलेटेड, तो बैंक में क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, लेकिन जनरल जो भी क्वेश्चन स्टेट लेवल की जितनी जॉब होती है उनमें से क्वेश्चन पूछा जाता रहता है। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है वो होती है यकृत। ड्रैगन सीड, ये फेमस, बहुत ही फेमस बुक है ड्रैगन सीड। ड्रैगन सीड के जो राइटर हैं उनका क्या नाम है, Pearl S Buck. Pearl S Buck हैं इस बुक के राइटर। तो कभी-कभी बुक एक फेमस बुक होती है जो चर्चा में रहती है या नहीं भी रहती है तो भी कोई एंशिएंट या पुरानी किताबों के बारे में पूछ लिया जाता है इस किताब के राइटर कौन है, तो इन सब के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बट एसएससी में कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, एसएससी एमटीएस और सीएचएसएल में भी कई बार पूछा गया है कि रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये कि बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और रिपीटेडली कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। बैंक में एक्सपेक्ट बैंक में भी इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बैंक में ज़्यादातर क्वेश्चन कंप्यूटर से आते हैं जो कि GK का पार्ट है। किस भारतीय पत्रकार को मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है? मैग्सेसे अवार्ड अभी दिया गया था, जो आपको पता है बहुत ही फेमस व्यक्ति है रवीश कुमार जी को आप जानते होंगे। तो ये मैग्सेसे अवार्ड जो दिया गया है एक समाज के लिए अच्छा काम करने के लिए व्यक्ति को दिया जाता है मैग्सेसे अवार्ड। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन भी आपको पता होना चाहिए।
अर्थशास्त्र विषय में कितने लोगों को इस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया है? अर्थशास्त्र जो सब्जेक्ट है, देखिए पीस में दिया जाता है, है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री, इस तरह से मेडिकल साइंस में जो दिया जाता है नोबेल प्राइज़, तो इस बार जो तीन लोगों को दिया गया है वो पर्सन का नाम आपको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। इसमें मैंने केवल पर्सन का नाम बताया है, तो डेफिनेटली अगले वीडियो में आपको मिलेगा। अर्थशास्त्र में जो एक इंडियन भी उसमें बनर्जी जी हैं जो कि उसमें सम्मिलित हैं, उनको भी दिया गया है अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, मिस इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और terms of the your Delhi police exam या rest of all competitive exams के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो गया ये वीडियो, और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मिस इंडिया जो खिताब जीता है वो जीता है सुमन रॉय ने। मीनाक्षी मंदिर बहुत ही फेमस मंदिर है, आप सबको पता होगा मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में है, यह है तमिलनाडु में। और तमिलनाडु क्या है, तमिलनाडु आप वैसे जानते हैं कि तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है इंडिया में जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, टेम्पल्स हैं, यानी कि रिलीजियस प्लेस बहुत है तमिलनाडु में। और जितनी भी मंदिरें हैं वो पूरे एंशियंट स्टाइल से, यानी कहने का मतलब पुराने ज़माने में जैसे मंदिर बनते थे उसी हिसाब से मंदिरें बनी हुई हैं। तो ये थे important question for the Delhi police के लिए। अगर आप तैयारी कर रहे हैं हेड कांस्टेबल की, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। आप इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में, और आपको इसी तरह से वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। आप बताइए वीडियो कैसा लगा, और और मॉडिफिकेशन चाहते हैं या और कुछ एडवांस क्वेश्चन चाहते हैं तो आप ज़रूर बताइए, फीडबैक दीजिए, इम्प्रूवमेंट और अच्छी तरीके से होगा। Thank you for watching.